देश भर में चालान कटने का सिलसिला लगातार जारी है। हाल ही में भुवनेश्वर में पुलिस ने शोरूम से आई बिना नंबर प्लेट की एक स्कूटी का एक लाख का चालान काट दिया। जब 12 सितंबर को कटक में एक चेक पोस्ट पर ट्रैफिक पुलिस ने नई स्कूटी चला रहे अरुण पांडा को रोका, उसके बाद स्कूटर पर रजिस्ट्रेशन नंबर होने के कारण आरटीओ ने एक लाख का जुर्माना लगा दिया। आपकी जानकारी के लिए ये बता दें कि एक लाख का जुर्माना गाड़ी के मालिक पर नहीं बल्कि डीलर पर लगाया गया है। होंडा एक्टिवा की स्कूटी को भुवनेश्वर से 28 अगस्त को कविता पांडा के नाम पर खरीदा गया था। जुर्माने के बाद कविता ने आरोप लगाया कि शोरूम ने रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं दिया था। ट्रैफिक पुलिस ने चालान मोटर व्हीकल अधिनियम का उल्लंघन करने के लिए काटा है। इसके बाद आरटीओ ने भुवनेश्वर के अधिकारियों को डीलर का ट्रेड लाइसेंस रद्द करने को भी कहा कि उन्होंने बिना किसी डॉक्यूमेंट के स्कूटर कैसे डिलीवर कर दिया। कटक के आरटीओ दीप्ति रंजन पात्रो ने बताया कि पुराने मोटर व्हीकल अधिनियम के तहत और नए अधिनियम के तहत डीलर द्वारा खरीदार को कोई भी वाहन देने से पहले पंजीकरण संख्या, बीमा और प्रदूषण प्रमाण पत्र देना होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.